एक जंगल में सिंबा और वीरू नाम के दो शेर रहा करती थे सिंबा बिलकुल काली नंका और ना समझ था लेकिन वीरू बड़ा होशियार और दयालू था वो सभी जानवरों की अपने पिता की तरह ही देखबाल किया करता था वीरू अपनी पत्नी और अपने बेटे शेरू के साथ खुशी से रहता था लेकिन सिंबा किसी भी जानवर का शिकार कर लिया करता था सभी जानवर सिंबा से बड़े परिशान आ गए थे तब एक गाई वीरू के पास जाती है और कहती है अरे अरे वीरु भाई तुम्हारे भाई हमें बड़ा परिशान करते हैं वो किसी भी जानवर का शिकार कर लेते हैं तब वीरु सिम्बा के पास आता है और कहता है अरे सिम्बा यह तुम क्या कर रहे हो आखिर तुम जानवरों का शिकार करना कब छोड़ोगे आगे से तुमने ऐसा किया तो अच्छा नहीं हो वीरू के इतना रोकने के बावजूद भी सिम्बा जानवरों का लगतार शिकार करता रहता है अब सभी जानवरों उससे परिशान होकर फिर से वीरू के पास जाते ही और उसकी फिर से शिकायत लगाते ही तब वीरू सिम्बा को बलाता है और गुस्से में बोलता है तब सिंबा गुस्से से वो जंगल छोड़ कर चल देता है कुछ दूर जाने के बाद सिंबा को दूर खड़े तीन रंगीन शेर देख रहे थे अरे भाईयो ये तो वीरू का ही भाई सिंबा है ये तो बड़ा गुस्से में है चलो चल कर पूझते हैं आखिर क्या बात है तब वो तीनों सिंबा के पास जाते हैं और बोलते हैं अरे अरे सिंबा भाई क्या बात है तुम इतने गुस्से में क्यों हो मुझे मेरे भाई वीरू ने जानुरों के साथ मिलकर जंगल से निकाल दिया है वो खुद को बहुत होशार समझता है यह सुनकर एक रंगीन शेर सोचता है अरे यह तो और भी अच्छा मोका है वीरू को मरवाने का अरे सुनो सिम्बा भाई वीरू ने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया तुम्हे उससे अपना बदला लेना होगा नहीं तो सभी जानवर तुम्हें कमजोर समझेंगे तब सिम्बा उनकी बाते सुनकर और भी गुसा हो जाता है और वो वीरू से बदला लेने की ठान लेता है और वो रात होने पर उन रंगीन शेरों के साथ मिलकर वीरू को मरवा देता है तभी वही पर खड़ी एक गाय यह सब देख लेती है तब शेर नी अपने बेटे को लेकर उसके पास जाती है सुनो गाय गाय बेहन ये दुष्ट शेर मेरे बेटे को भी मार डालेंगे तुम इसे लेकर यहां से भाग जाओ तब गाय शेर्णी के बेटे को लेकर वहां से दूसरे जंगल चली जाती है और वो रंगीन शेर शेर्णी को भी जान से मार डालते हैं और तब सिंबा से कहते हैं सुनो सिंबा हम यहाँ पर वीरू को ही मारने आये थे लेकिन तुमने खुद ही अपने भाई को मरवा डाला अब हम तीनों इस जंगल पर राज करेंगे तब वो तीनों शेर सिंबा को एक पिंचरे में कैदी बना लेते हैं धोके बाद शेर तुमने मेरे साथ बहुत गलत किया है तुम्हें इसकी कीमत चुका नहीं होगी तब वो तीनों रंगीन शेर वीरू को मार कर और सिंबा को कैद करके खुद जंगल पर राज करते हैं और वो तीनों रोज किसी ना किसी जानवर का शिकार कर लिया करते थे अब कुछ साल बीट गए गाए शेर्णी के बेटे शेरू को लेकर इस जंगल पहुचती है और उसे उसके बच्चमन में बीती हुई सारी बाते बताती है पहले तो शेरू को अपने माता-पिता की मौत के बारे में ये सुनकर बढ़ा दुख होता है साथ ही उसे उन रंगीन शेरू पर भी बहुत गुसा आता है तो बताओ गाए मा मेरे चचा सिम्बा अभी कहां पर होंगे बेटा तुम्हारे चचा को उन तीन रंगीन शेरू ने एक काली पहाड़ी के पीछे कायद कर रखा है तब शेरू जल्दी से अपने चचा के पास पहुँचता है और उन्हें आजाद करा लेता है तब सिम्बा दुखी मन से शेरू से कहता है मुझे माफ कर देना बेटा मैंने उन रंगीन शेरों के बहकावे में आकर तुम्हारे पिता को मरवा डाला था मुझे माफ कर दो अब ये बाते करने का समय नहीं है चलो पहले हमें उन रंगीन शेरों से अपना बदला लेना होगा तब वो दोनों उन रंगीन शेरों के पास पहुचते हैं रंगीन शेर अब तुम्हारा उपर जाने का समय आ गया है अब तुम्हें अपने क्ये की सजा भुगत नहीं होगी तब वो दोनों मिलकर उन तीनों रंगीन शेरों को जान से माटालते हैं और उनसे अपना बद्रा लेकर चचा भती जे जंगल की देखभाल करती है और सब फिर से ठीक हो जाता है इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है इस कहानी से ये सीख मिलती है हमें कभी भी किसी के बहकावे में आकर अपनों के उपर से भरोसा नहीं उठाना चाहिए अगर आपको ये कहानी इंटरस्टिंग लिगी है तो इसको लाइक करें शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करें एक जंगल में गबल नाम का एक शेर अपने बेटे बगीरा के साथ रहा करता था बगीरा अपने दोस्तों के साथ बड़ा खुश रहता था एक बार बगीरा का दोस्त भालू बोलता है सुनो बगीरा भाई मैंने तो सुना है कि पार्स वाला जंगल बहुत सिंदर है लेकिन मेरी माँ बताती है कि वहाँ पर बहुत खतरड़ा जानवा रहते है यह सुनकर बगीरा भागता हुआ अपने पिता के पास पहुचता है और बोलता है सुनो पिता जी मैंने सुना है कि पास वाला जंगल बहुत सुन्दर है मुझे भी महाँ पर जाना है पिता जी यह सुनकर गबर बड़ा परिशान हो जाता है और साथ ही दंग भी रह जाता है नहीं नहीं बेटा महाँ जाने का आगे से नाम भी मत लेना महाँ बहुत खतरनाक जानवर है समझ गए? गबर बगीरा को महा जाने से रोक देता है अब कुछ समय बीच जाता है अब बगीरा भी जवान हो गया था तब वो उस जंगल में जाने की ठान लेता है और अपने पिता को बिना बताए ही उस जंगल की ओर निकल पढ़ता है उस जंगल में पहुँच कर बगीरा ने जो देखा उसको देखकर बगीरा की आखे फटी की फटी रह गई बगीरा देखता है कि उस जंगल के सब भी जानवर जॉंबी वने हुए थे उनको देख बगीरा भी बहुत ज्यादा डर जाता है लेकिन फिर भी वो हिम्मत करके आगे बढ़ता है कुछ दूर चलने के बाद उसी जंगल का राजा बाग दिखाई देता है बाग ने एक सफीद शीर को एक पिंजरे में कैद कर रखा था उसको देख बगीरा बोलता है अरे ये क्या ये तो पूरा जंगल जॉंबियों से भरा पड़ा है शायद इसलिए पिता जी मुझे यहां आने से रोकते थे लेकिन ये सफेद शीर कोण है इस बाग ने सफेद शीर को क्यों कैद किया हुआ है बगीरा की यह सारी बाते पेड़ पर बेटी एक चील सुन रही थी तब वो बगीरा को आकर बोलती है सुनो शीर यहां से कुछ दूरी पर एक गाय रहती है तुम वहीं चले जाओ वो तुमें सब कुछ बता सकती है तब बगीरा जल्दी से उस गाय के पास पहुचता है बगीरा को देख गाय हैरान रह जाती है अरे गाय यह जंगल जोंबियों से भरा हुआ क्यों पड़ा है और उस बाग ने एक सफेद शेर को क्यों केद कर रखा है बेटा यह एक बहुत बड़ी कहानी है चलो मैं तुम्हें सब कुछ बताती हूँ अब से कुछ साल पहले सिंभा सफेद शेर तुम्हारे पिता इस जंगल के राजा हुआ करते थे तुम्हारे पिता के दो दोस्त थे जो तुम्हारी गुफा पर ही रहते थे उनमें एक का नम गबबर शेय था और दूसरा बंटी बाग गबबर शेयर तुमारे पिता का एक वफादार दोस था लेकिन बंटी बाग तुमारे पिता से चिप कर जानवरों का शिकार भी कर लिया करता था एक बार ऐसा हुआ बेटा कि बंटी बाग को शिकार करते गबबर शेर ने देख लिया और गबबर ने आकर तुम्हारे पिता को उसकी पूरी हकीकत बता दी कुछ देर बाद बंटी वहाँ पहुंचता है तो देखता है कि वहाँ पर सभी जानवर सिंभा और गबबर की साथ खड़े है क्या हुआ भाईयो आप सब यहाँ पर क्या कर रहे हो बंटी, हमें सब पता चल चुका है कि वो शिकारी तुम ही हो जो जानवरों का शिकार करता है अब ये सभी जानवर तुम्हें जान से माड डाले उससे पहले ही तुम ये जंगन छोड़कर यहां से दफा हो जाओ तब भाब गुस्से से आग बगुला होकर वहां से चला जाता है सिंभा, सभी जानोरों के सामने मेरी बेज़ती करने का हिसाब तुम्हें देना होगा एक दिन मैं तुमसे इसका बदला लेकर रहूँगा बंटी ऐसे ही गुस्से में हमारे जंगल से बहुत दूर निकल जाता है महां अचानत एक जॉंबी तैंदवा उस पर हमला करके भाग जाता है जिससे बंटी बाग भी एक जॉंबी बन जाता है पहले तो बंटी बहुत परिशान हो जाता है लेकिन फिर वो सोचता है अरे, अगर मैं एक जॉंबी बन ही गया हूँ तो मैं सिंभा से अपना बदला लेकर रहूँगा तब बंटी बाग फिर से जंगल घुसाता है और जानवरों को माहना शुरू कर देता है जानवर मरते ही एक जॉंबी में बतल जाते थे इसी तरह उसने बहुत से जानवरों को जॉंबी बना दिया था ये बात जब तुम्हारे पिता को पता चलती है तो वो बड़े परिशान हो जाते है सुनो मेरे दोस्त गबबर क्या तुम मेरा एक काम कर सकते हो हाँ मेरे दोस्त मैं तुमारे लिए सब कुछ कर सकता हूँ तुम ऐसा करो गबबर कि बगीरा को अपने साथ लेकर यहां से किसी दूसरे जंगल चले जाओ लेकिन दोस्त मैं तुम्हें यहां अकेला कैसे छोड़ सकता हूँ मैं जो बोल रहा हूँ गबबर जल्दी से करो तब गबबर तुम्हें वहाँ से दूसरे जंगल ले गया बेटा और उस बागदी तुम्हारे पिता को एक पिंच्रे में कायद कर लिया सिम्भा मैं तुम्हें आसानी से एक जॉंबी नहीं बनाऊंगा तुम्हें इस केद में तडब तडब कर मरोगे याद रखना बेटा तुम्हारे पिता अभी भी जिन्दा है लेकिन हम उन्हें आजाद नहीं करा पाएं बेटा नहीं गाएं मैं उन्हें आजाद कराऊंगा और उस बाग से अपने पिता का बदला भी लूगा लेकिन बेटा वो कैसे? क्या जंगल में कुछ जानवर ठीक है जो अभी जॉम्बी ना बने हो? हाँ बगीरा अभी कुछ जानवर बिल्कु ठीक है तो तुम उनसे धेर सारा मास इकठा कराओ और उसमें बेहोशी की जड़ी बूटिया मिला देना मैं आज बन्टी की दावत करूँगा इतना बोल कर बगीरा एक जॉम्बी शेर की खाल पहन लेता है और बन्टी के पास पहुँचता है अरे शेर तुम कौन हो? और कहां से आये हो? अरे बन्टी दोस्त मैं भी एक जॉम्बी के जंगल से आया हूँ मैं तुम्हारा दोस्त बना चाहता हूँ इसलिए मैंने आज तुम से भी जॉम्बियों की दावत का इंतजाम किया है तब बन्टी जंगल के सभी जॉम्बी जानवरों के साथ बगीरा की दावत पर पहुँचता है तब वो सभी वो मास खाकर बेहोश होकर नीचे गिर जाते हैं तब बगीरा जल्दी से उन सभी जॉम्बियों में आग लगा देता है जिससे वो सभी जॉम्बी जल कर मर जाते हैं और बगीरा अपने पिता को जाकर आजाद करा लेता है और उस बाग से अपने पिता का बदला लेकर बागी सभी जानवरों के साथ फिर से जिंगल में शान्ती का माहोल बना कर खुशी खुशी रहने लगता है तो कैसी थी आज की हमारी स्टोरी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और अच्छी अमीजिंग यूनिक स्टोरी के लिए आप हमारी चानल को जरूर सबस्क्राइब करें